हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागता है हमारे चैनल इनफो गवर्मेंट जोब्स पर तो दोस्तों आज का वीडियो आपका रेलवे एलपी और टेक्निशन का रिप्लाई एक ही क्यों आता है दोस्तों सभी जोन से यह सबसे बड़ा क्यूशन है क्योंकि आप लगबग काफी आर और कुछ भी जानकारी नहीं दे रहे हैं दोस्तों बढ़ती से समद्धित आपको मतलब कि ना के बराबर जानकारी है वो प्रोवाइड करवा रहे हैं वो तो उस पर हम डिसकस करेंगे आर्टिया कब लगाने चाहिए आपको इसका रेजन दोस्तों कि आपको आर्टिया कब को प्रेस कर लिजिए ताकि आने वाली अपडेट आपसे बिल्कुल मिशना हो तो दोस्तों काफी आटिया आपने देख ली होंगी तो यह आपको मैं दिखा रहा हूं एक और आटिया जो आपकी रेलवे रेक्रुमेंट बोड अलाहबाद में लगाई हुई है और दोस्तों इसका रिपलाई आया था 15 तारीक को इसके बाद में इसमें रिपलाई में क्या पूछा गया है दोस्तों पूछा यहीं गया है इसमें मेडिगल के बारे में तो इसनोंने क्या बोला दी रेक्रुमेंट प्रोशेस फोर दे पोस्ट ऑफ नोटिफाइड अंडर सी एंजीरो 2018 is yet to be completed and the same will be come to finally only on publish of the recruitment panel तो यानि इन्होंने बोला है भी complete नहीं हुआ है process जैसे ही complete होगा उसके बाद में आपको recommend panel के अंदर जगह दी जाएगी तो यहां पर इसके बाद में जो भी reply आएट यह लाबाद में आप करोगे उसके निचे आपको ये अलग से देखने को मिल जाएगा ये इतने बड़ा paragraph है ये तो इसमें हम देखते हैं क्या कुछ है all the relative information are being placed on the officially website of rrbs for time to time तो यह नहीं बोला इन्होंने जो भी आपकी जानकारी आएगी information आएगी वो सभी rrb की website पर time to time है वो upload कर दी जाएगी in the public domain for the information of candidates तो आपको वहीं पर मिलेगी सब जाएगा unless the entry selection process is completed no other information can be for instance since it not only vitales the selection process but also result in deserves of the limited manpower and no public interest will be servant तो इन्होंने बोला है इसके अंदर यह साप साप यही लिखा गया है कि जब तक आपका process हो बरती का process हो पूरा नहीं हो जाएगा तब तक आपको RTI के अंदर कोई भी जानकारी नहीं दी जाएगी RTI के अंदर आप public के मामली में जानकारी ले सकते हो ना कि कोई बरती की process के अंदर आप पूछ सकते हो तो इसके बाद नहीं कहा लेगा यू में कांडली अप्रेंट्टी दी शिन्योरी एंड सब्मिट यूर रिक्वेस्ट फो इन्फोर इन्फोर्मेशन आफ्टर पॉब्लिकेशन ओप दा पाइनल रिक्वेस्ट फोर इंफोर्मेशन अंडर राइट फोर्मेशन एक्ट दोहजर पांच इस टेट एज ऐज क्लोजड तो दोस्तों इन्होंने यह बोला है कि आपको यहाँ पर उसकी जानकारी भरती से समय जो भी जानकारी वो फाइनल पेनल आने के बाद जो प्रोशेस आपकी पूरी हो जाएगी उसके बाद में आप आ राट या लगा सकते हो जैसे की मैंने आपको बताया था कि वेटिंग वालने को आट लगाना चाहिए लेकिन जब final panel पूरा आ जाए, पूरी vacancy वो fill up हो जाए उसके बाद में आपको RTA लगा के ये पूछ लेना चाहिए कि आपका merit के अंदर कौन सा करमांग है, आप कितने नंबर से waiting में है आपके कितने नंबर है, आपका medical standard क्या है वो उसके बाद में आप process हो पूछ सकते हो, इसी आपके RTA के अंदर ये ही लिखा गया है कि जब तक requirement process हो आपका पूरा नहीं होता, तब तक हम आपको कोई जानकारी है वो आपका right to information के इसाब से नहीं दे सकते हैं नीचे लिखा गया, please keep to touch of rrb.gov.in for updates तो यानि कि आपको website के touch में रहना है, वहीं पर जो आपको update आएगी, वो वहीं पर आएगी तो लगबग zone में आपको यही reply देखने को मिलेगा, जैसे मैंने channel के अंदर लगाया था RTA तो उसमें भी यही आया था, medical के बारे में पूछा तो कि अभी process वो पूरा नहीं हुआ है, process पूरा होने के बाद आप जानकरी ले सकते हो तो लगबग आपका यही reply आएगा, अगर आप medical के बारे में पूछते हो तो बाकी panel के बारे में कुछ RTA जैसे channel में आपका panel के बारे में दो RTA लगाई थी एक आपका ELP के panel के बारे में जिसमें उन्होंने reply दिया था, कि आपका panel हो 31 October से पहले पहले जारी कर दिया जाएगा, जो कि 16 October को जारी कर दिया गया नमबर दो पर मैंने फिर से पूछा RTA वालों के panel के बारे में तो उन्होंने कहा कि अंडर प्रोसेस में है, तो उसके बारे में जैसे आएगा तो आपको अपडेट मिल जाएगी, यह उन्होंने लिखा है तो आप पेनल के बारे में पूछ सकते हो, RTA का फुल प्रोसेस पर मैंने वीडियो बना रखा है, आप देख सकते हो, मेरे चैनल पर जागे लिंक आपको डिश्क्रिप्ट में मिल जाएगा जिसके अंदर आप फुल प्रोसेस है, वो ओनलाइन RTA अपलाई किसी भी जोन में कर सकते हो, जिसके अंदर आपको सिंपली वे में सिर्फ दिस रुपे का सुलक पे करना होगा और आपको क्यूसन है वो जो भी आपके परसन है, दोस्तो काफी यह डाउट है कि आपका हमारा पेमेंट नहीं हो रहा तो दोस्तो आपको परसन पूछना है, वो सिर्फ फॉरसिफ इंग्लिश बासा में पूछना है, इंग्लिश लेंग्वेज में पूछना है, और उसके बाद में क्यूसन के अंदर कहीं पर भी आपको क्यूसन मारक नहीं लगाना है, यह आपको ध्या अगरो दोस्तों मैं किस-किस की आटेया लगाऊंगा मैं शिर्फ चेने की इसलिए लगाई क्योंकि मैं चेने से संबंदित हूँ और आप अपने आटेया लगा सकते हो मैंने फूल प्रोसेस पर वीडियो बना दिया था तो वह आप देखकर आटेया लगाओ आपको रिप्ला